चावनी में एक इलेक्ट्रोनिक्स दुकानदार के आठ साल के मासूम बेटे का पहरंड कर पांच लाग पचास अजार की फिरौती वसूली करने का मामला सदर थाने में आरोपी हरीश रंगूनवाला पर दर्च किया गया है इससे पूर्व हरीश और उसके भाई जैन रंगूनवाला के खिलाफ सदर थाने में होटल कारोबारी से ठगी करने का मामला दर्च हुआ है हरीश पर आरोप है कि उसने सेयद की दुकान पर कबसा किया दुकान का सारा सामान अपने पास रखा और उसके बेटे का अपरहन कर फिरोती ली उसने सेयद से करीब 11,50,000 रुपए वसूल किये हैं आरोपी ने यह कारणामा वर्ष 2020 से 12 नवंबर 2021 के बीच किया यह प्रकरना मदे फिर्यादीने दिलल तकरारी वरून रंगुन वाला जियाएता हारीश रंगुन वाला आनी तचा भाव जैन रंगुन वाला यह प्रकरना मदे विरुद्ध आपलेकले पोलिशन सदर है थे फसोनुकी चा खंडनी चा आनी रॉबरी चा असा एक गुना दाखर जालेला है त्या मदे दोनी आरोपी अटक है त्या प्राथमीक पीसेर गेतला है त्या मदे आपन गुनातव अपरलेले वाहन वगर जबते केलेले है इतरपुरावे सुद्ध जबते केलेले है आनी कही अनकी तपास बाकी असले ने आनी कही मुद्धेमाल सुद्ध बाकी असले ने । जमीन जागा होती जागा मालकाने पैसे दिला नता त्या हारिस रंगुन वाला याचा भाव जयन रंगुन वाला यानि ते पैसे हिसकावन तितुन पढ़ून गेला आपले भावकरने नियुन ठेवुले होती पैसे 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 परत मिलाले हारिस रंगुन वाले यानि परत केले परन्तु त्याचा जो सामान होटेल जाजाओ सामान काउन ठेवले होता तो देथ न ओता ते मागनी केले से त्यानी पाचलाक रूपेजी ते खण्डी मागेती होती न पुलिस के नुसार राम सुमेर बाबनगर कावरा पेट शांती नकन निवासी सयद अजर अली ताहिद अली ने सदर थाने में दर्च कराई शिकायत में बताया कि उनकी एसी रिपेरिंग और इलेक्ट्रोनिक्स की दुकान है उसके उवेद और अलीम नामक युवकों के मारफ़त वर्च 2019 में हरीश रंगुनवाला से पहचान हुई हरीश की इलेक्ट्रोनिक्स की दुकान थी हरीश ने ही उसे इलेक्ट्रोनिक की दुकान शुरू करने की सलह दी और चावनी स्तित्र सिंग बर्गर होटल के बगल में एक खाली जगा दिखाई और वह जगा खुद की बताई उसकी कहने पर टीन शेट की दुकान तयार की 25,000 रुपे प्रतीमा किराया तैकर वरज़ 2020 में दुकान शुरू की सेयद ने हरीश से नगत करीब 4,65,000 का इलेक्ट्रोनिक्स सामान खरीदा और 6 माल बाजार से खरीदा अपरेल 2021 तक हरीश ने हर महा किराया लेने के बाद भी दुकान पर कब्सा कर लिया और कहा कि मेरे सामान के 6,90,000 दे दो और अपना सामान ले जाओ जून 2021 में हरीश से जबरन तीन चेक लेकर गया एक चेक दो लाग का दूसरा चेक 75,000 का और तीसरा चेक 4,72,000 रुपए का था 3,70,000 रुपए नगद लिए बावजूद हरीश ने दुकान का सामान नहीं दिया नवंबर 2021 को हरीश घर आया और सायद के 8 वर्शी बेटे को उठा कर ले गया परशाद बेटे को छुड़ा कर ले जाने के लिए 5,50,000 रुपए देने के बाद भी हरीश ने दो घंटे बाद बेटे को उनके हवाले किया कैमरा परसन अखिलेश भारत वाज के साथ शितीचा देशमुग बीसी ए निउस नाकपुर